बिहार एजुकेशन मिनिस्टर रामचरितमानस पर हालिया टिप्पणी के कारण सुर्खियों और विवादों में हैं। सर्वोच्च न्यायालय में प्रैक्टिस करने वाले दिल्ली के एक वकील ने शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर के खिलाफ कंप्लेन दर्ज कराई है। गुरुवार को बिहार के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर के खिलाफ दिल्ली पुलिस के पास शिकायत दर्ज कराने वाले वकील ने कहा कि मंत्री ने बयान देकर भारतीय दंड संहिता यानी कि आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन और बी दो सौ पंचानवे, दो सौ अंठानवे और पाँच सौ पाँच के तहत अपराध किया है, जो संज्ञेय अपराध है। शिकायतकर्ता वकील ने शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की और सख्त कानूनी कार्रवाई करने के निर्देश देने की मांग की है। शिक्षा मंत्री के बयान को बहुत गंभीर प्रकृति का बताते हुए अधिवक्ता विनीत जिंदल ने अपनी शिकायत में कहा कि रामचरितमानस हिंदुओं की आस्था के साथ जुड़ा है। मंत्री ने इस पवित्र पुस्तक के संबंध में भड़काऊ और अपमानजनक बयान केवल हिंदुओं की भावनाओं को आहत करने के उद्देश्य से दिया है। शिकायतकर्ता एडवोकेट जिंदल ने कहा कि हाल ही में इंटरनेट पर एक वीडियो और समाचार रिपोर्ट देखी गई, जिसमें चंद्रशेखर ने कहा, तीन पुस्तकें मनुस्मृति, रामचरितमानस और बंच ऑफ थॉट्स विभिन्न युगों में जाति संबंधित घृणा फैला रही है। उन्होंने कहा कि अपने भाषण में शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर ने दावा किया है कि तुलसीदास द्वारा मनुस्मृति, रामचरितमानस और माधव सदाशिवराव गोलवलकर द्वारा बंच ऑफ थॉट जैसे पुस्तकों ने देश में पचासी प्रतिशत आबादी को पिछड़े रहने की दिशा में काम किया है। दिल्ली पुलिस की साइबर अपराध इकाई के पुलिस उपायुक्त के पास दर्ज शिकायत में वकील जिंदल शिक्षा मंत्री ने दावा किया है, जहां मनुस्मृति निचली जातियों को गाली देती है, वहीं रामचरितमानस निचली जातियों के लोगों को निरक्षर रखने की वकालत करता है। शिकायतकर्ता के अनुसार बिहार के शिक्षा मंत्री ने कहा है कि रामचरितमानस दलितों, निचली जातियों और महिलाओं को शिक्षा प्राप्त करने से रोकता है और इसीलिए इसे जला दिया जाना चाहिए। शिकायतकर्ता सभी हिंदुओं के लिए एक पवित्र ग्रंथ रामचरितमानस के खिलाफ अपमानजनक शब्दों का उपयोग नफरत फैलाने के इरादे से किया जा रहा है। मंत्री हिंदू समुदाय को विभाजित करने और पवित्र पुस्तकों को टारगेट कर रही है। बयान साफ तौर पर उकसाने की मंशा को दर्शाता है। बिहार के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग करते हुए शिकायतकर्ता ने कहा कि मंत्री ने जाति के आधार पर दो समूहों के बीच दुश्मनी पैदा करने और हिंदू समुदाय के खिलाफ भड़काऊ बयान भी दिए हैं। धर्म से खुद को हिंदू बताते हुए वकील ने कहा, चंद्रशेखर के बयान से मेरी धार्मिक भावनाएं बहुत आहत हुई है।
मनुस्मृति को जलाने का क्यों का, काम किए? इसलिए कि न मनुस्मृति में एक बड़े तबका के खिलाफ, पचासी प्रतिशत लोगों के खिलाफ अनेकों गालियां दी गई है। रामचरितमानस का क्यों हुआ?
किस अंश का प्रतिरोध हुआ? अधम जात में विद्या पाए, भयहु जथा ही दूध पिलाए। यानी अधम मतलब होता है नीच। दुनिया के लोगों सुनो, आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ, नीच जाति के लोगों को शिक्षा ग्रहण करने का अधिकार नहीं था और उसमें कहा गया है कि नीच जाति के लोग शिक्षा ग्रहण कर हो जाते हैं, जैसा कि सांप दूध पीने के बाद होता है।
हम इस सवाल में बात करेंगे सर।
मैं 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 इसलिए ये बात कहता हूँ कि इसी चीज को कोट करके बाबा साहब अंबेडकर ने दुनिया के लोगों को बताया, ये जो ग्रंथ हैं नफरत को बोने वाले, एक एक युग में मनुस्मृति, दूसरे युग में रामचरितमानस और तीसरे युग में गुरु गोवलकर का बंच ऑफ थॉट। ये दुनिया को नफरत, हमारे देश को, समाज को नफरत में बांटती है। नफरत देश को महान नहीं बनाएगा, जब भी कभी महान बनाएगा तो मोहब्बत ही बनाएगा।
उन्नीस सौ सत्ताईस में महार आंदोलन किए थे।